नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stock of the day में। और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन और मजबूत और fundamentally strong stock PSU companies है। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं NTPC, national thermal power corporation of India. ये एक दिग्गज कंपनी है पावर प्लांट पावर कॉरपोरेशन की। तो इसके बारे में हम आज बात करेंगे। देखिए, आज जो इसका भाव रहा है मार्केट में निन्यानवे रुपये दस पैसे पे ये आज क्लोज हुआ है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ टेन पैसा। जो डे रेंज था इसका ninety nine point sixty five high और lowest ninety eight point two zero, जबकि जो क्लोज हुआ है निन्यानवे रुपये दस पैसे पे। बावन वीक इसका लो हम देखते हैं सेवेंटी थ्री रुपीज़ है और बावन वीक का हाई वन ट्वेंटी फाइव है, जो कि देखिए सेवेंटी थ्री रुपीज़ जो लो शो कर रहा है, जो फिफ्टी टू वीक का है वो ज़्यादा नहीं है, यानी कि ज़्यादा कम, जो इसका डाउनवर्ड है वो ज़्यादा कम नहीं है, ठीक है। तो ये एक स्टॉक है जिसके बारे में आज हम बात करेंगे और ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और इसकी वैल्यूएशन इतनी बढ़िया है कि ये अभी आपको जो इसका प्राइस है उससे कम दाम पे, कम भाव पे आपको मिल रहा है। तो चलिए देखिए, ये अभी आपने देखा जो अभी नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आज प्राइस है और पॉइंट फाइव वन परसेंट का इसने आज हाइक पे बंद हुआ था ये, ठीक है। ये देखिए तीस दिसंबर का ये न्यूज़ आज का ही मैंने आपको दिखाया है। देखिए मैं tickertape यूज़ करता हूँ और मैं एक अच्छा प्लेटफॉर्म है tickertape किसी भी स्टॉक की जानकारी के लिए, तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए tickertape की तरफ से मुझे कोई पैसे नहीं दिए गए हैं, बट एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे tickertape पे हम आते हैं और tickertape पे जो स्टॉक के बारे में जानकारी शो हो रही है, इसका जो आज का प्राइस है नाइन्टी नाइन रुपीज़ टेन पैसा जो आज का प्राइस है। देखिए यहाँ पे जो चेकलिस्ट इसमें मेंशन है, intrinsic value, current price is less than the intrinsic value, यानी कि अभी जो ये स्टॉक है ये आपको उचित वैल्यूएशन पे मिल रहा है। इसका प्राइस ये यानी कि जो इसका प्राइस है उसके कम दाम पे आपको मिल रहा है। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट्स, इसमें आपको जो रिटर्न एफडी से ज़्यादा इसमें रिटर्न ये आपको देता है। डिविडेंड पे हम एक बार चेक भी करेंगे, बाकी ऑफर गुड डिविडेंड ये आपको देता है। एंट्री पॉइंट कह रहा है कि अभी स्टॉक ओवरबोट जोन में नहीं है तो आप इसमें बाइंग कर सकते हैं, कोई भी रेड फ्लैग जो शो नहीं कर रहा है। चलिए देखते हैं हम अभी इसके जो जो अभी चार्ट लगा हुआ वन वीक का, इस पे चार्ट लगा हुआ है, वन वीक का जो चार्ट हम देख रहे हैं, वन डे का सॉरी आज का जो मैंने आपको बताया, वन वीक का हम चार्ट देखते हैं। देखिए वन वीक का जो इसका था लो नाइन्टी सेवन रुपीज़ का था और हाई वन एक सौ एक रुपये का था।
आगे चलते हैं, देखिए वन मंथ का जो इसका देख लेते हैं हम, नाइन्टी थ्री रुपीज़ का इसका लो था और एक सौ सात रुपये का हाई किसने बनाया था। चलिए आगे चलते हैं, इसमें आगे वन ईयर का हम चेक कर लेते हैं। देखिए वन ईयर का जो इसमें है अभी शो जो कर रहा है इनका ग्राफ, देखिए यहाँ पे ये स्टॉक रहा है, इसका जो प्राइस था एक सौ इक्कीस रुपये जनवरी पंद्रह दो हज़ार बीस को, ठीक है जी। ये इसने हाइक भी बनाया हुआ है एक हज़ार एक सौ सॉरी एक सौ पच्चीस रुपये का, और वन ईयर का जो लो है इसका सेवेंटी थ्री रुपीज़ है। देखिए यहाँ पे जो ये स्टॉक डाउन आया है, जैसा कि वेल नोन है, आपको भी पता है कि कोरोना जो महामारी आई थी उसके बाद से ये स्टॉक, ये क्या सभी स्टॉक ने डाउन आए थे, सभी जो पूरा स्टॉक मार्केट ही क्रैश हो गया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे तक ये लुढ़क के आ गया था। ये देखिए यहाँ पे जो इसका प्राइस रहा है एटी वन रुपीज़, यानी कि सेवेंटी थ्री तक इसने लो बनाया था। लेकिन देखिए जैसे ही सिचुएशन कंट्रोल में हुई है तो ये फिर इसने अपवर्ड्स यहाँ पे शुरू हो गया है और ये दोबारा से इसने हाइक बनाया है। देखिए यहाँ पे एक बार फिर गिरावट हुई थी, लेकिन अभी फिर से ये अपने अपवर्ड ट्रेंड पे चल रहा है और आज 99 पे ये था, ठीक है जी। तो इसका देखिए हम देखिए जो भी कोई भी स्टॉक हम उसका फाइनेंशियल देखते हैं और उसका जो फाइनेंशियल चेक करते हैं किसी उसकी जानकारी के लिए, तो देखिए इसमें जो फाइनेंशियल में जो tickertape शो में शो कर रहा है, देखिए higher than industry revenue growth, यानी ये भी ग्रीन में है इसका, और नेट इनकम जो हायर देन इंडस्ट्रीज वो भी है, और इंक्रीजिंग मार्केट शेयर, यानी कि सभी इसके ग्रीन में है। तो इसके अलावा आप देखिए हम आ, किसी भी स्टॉक की जान बेहतरीन जो परफॉर्मेंस होती है, यानी कि होल्डिंग्स उसमें क्या है, किन किन की होल्डिंग्स उसमें है, तो होल्डिंग पैटर्न में चेक करते हैं। देखिए होल्डिंग में देखिए यहाँ पे जो 51 यानी इक्यावन परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग देखिए कितनी शानदार 20 परसेंट से ज़्यादा की म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है, और डी I I's की जो होल्डिंग है चौदह परसेंट यानी पंद्रह परसेंट के अग लगभग है। और एफ I I's की होल्डिंग देखिए, यानी कि देखिए कोई भी जो इसमें होल्डिंग्स बनाई हुई है जिन भी एफ I I's ने डी I I's ने, तो कुछ एक हम शेयर होल्डिंग पैटर्न जो देखते हैं उससे भी हमें जानकारी होती है कि, कि कोई भी कंपनी कितनी स्ट्रॉन्ग है फंडामेंटली, कि इसमें जो ये सभी यहाँ पे इन्होंने स्टेक लिया हुआ है, इन्होंने अपनी हिस्सेदारी बनाई हुई है। चलिए हम बात डिविडेंड की करते हैं। अभी जो अभी बात कर रहे थे डिविडेंड के मामले में कंपनी बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बेहतरीन इसका रिकॉर्ड रहा है। देखिए ये तेरह अगस्त 2020 इसी साल जो है दो रुपये पैंसठ पैसे का डिविडेंड, और ये मार्च, देखिए कितना जल्दी मार्च में इन्होंने शेयर डिविडेंड शेयर किया था, उसके बाद दोबारा से अगस्त में किया है। 2019 में भी देखिए दो बार इन्होंने, यानी कि डिविडेंड के मामले में भर भर के डिविडेंड दे रही है। तो मैं देखिए कोई सी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए ऐसा नहीं है कि मेरे कहने पर ही आप इसमें इन्वेस्ट करिएगा, आप अपनी एनालिसिस कीजिएगा और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की आप राय ले सकते हैं, तो उसके बाद ही आप इन्वेस्ट करें, क्योंकि पैसा आपका है, अगर नुकसान होगा तो आपका होना है और फ़ायदा होगा तो भी आपका ही होगा। हाँ, लेकिन ऐसा है कि स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और मैं मेरे मैं जो मैं इसमें बिल्कुल मेरे भी इन्वेस्ट किया हुआ है और आप भी कर सकते हैं एक बार अपना एनालिसिस करके और बाकी चेक करके आप कर सकते हैं। देखिए अभी इसमें कुछ न्यूज़ पे मैं आपको लेके जाऊंगा जो अभी रिसेंटली की कुछ न्यूज़ है। देखिए ये ये जो न्यूज़ है आज की ही मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये कह रहा है कि आंध्र प्रदेश जो है वहाँ पे 6.4 gigawatt solar tender gets bids from Adani group, Torrent Power and NTPC। यानी कि वहाँ पे जो सोलर टेंडर जो उन्होंने आंध्र प्रदेश की जो गवर्नमेंट में है निकले हैं, तो वहाँ पे क्या है कि ये इन्हों इन्होंने भी स्टेक, एनटीपीसी ने भी वहाँ पे स्टेक लिया है, बिड में स्टेक लिया है। ठीक है जी। दूसरा मैं एक और आपको इसका न्यूज़ मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखिए हम ticker tape पे चलते हैं और मैं अगर न्यूज़ पे जाता हूँ यहाँ पे, देखिए ticker tape एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी शेयर कर सकते हैं, हम मिल शेयर की हुई है इसके बारे में। देखिए NTPC declares Dulanga coal mines commercially operational, इस पर क्लिक करके आप चेक करेंगे तो यहाँ पे न्यूज़ की पूरी डिटेल्स आपको मिलेगी। The central government has allocated nine coal blocks, यानी कि जो नौ कोल माइंस हैं, सॉरी ये इसका भी थोड़ा बड़ा हो गया था, नौ कोल ब्लॉक्स हैं जिसमें ये नाम दिए हुए हैं पाकरी बरवादा, चेट्टी, ठीक है, ये डलोंगा, तलाईपल्ली, बनई, ये जो भी सभी नाम दिए गए हैं। तो इनका जो डायरेक्टली जो इनका एनटीपीसी इनको हैंडल कर रही है, टेक ओवर कर रही है। तो इस पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने न्यूज़ में यहाँ पे दिया हुआ है कि जो भी आ, ये देखिए यहाँ पे state owned power giant NTPC, power giant means एक जो बहुत बड़ी कंपनी जिसको बोला जाता है, जायंट का मतलब होता है विशाल। On Monday said its Dulanga coal mine is commercially operation. ये इन्होंने कहा कि जो अक्टूबर एक 2020 यानी कि कोरोना पेंडेमिक के बाद जब सिचुएशंस अंडर कंट्रोल हुई थी, यानी कि कंट्रोल में आए थे थोड़े, तब से ये रनिंग पे है और वहाँ पे इनका काम चल रहा है। Capacity of seven million ton per annum, यानी कि इतने कैपेसिटी का इनका टारगेट इन्होंने लिया हुआ है अक्टूबर एक 2020 से। तो ये जो न्यूज़ है आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद भी इसमें इस का प्राइस हाइक यहाँ पे हुए हैं, ठीक है। तो यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि जो एनटीपीसी है, ये national thermal power corporation India जो है, एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। तो अब ये आज का रिव्यू था, कैसा लगा आपको? हमारे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, ऐसे ही बेहतरीन स्टॉक हम आपके लिए जानकारी लेकर आते रहेंगे। और आप एक बार इसको बिल्कुल अपनी एनालिसिस कीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की राय लीजिएगा और इसमें आप अच्छे पैसे बना सकते हैं। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। Thank you very much for watching our channel. Welcome.